स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे USB-C Cables के बारे में, तो आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए USB-C क्या हुआ है। तो USB-C आ गया है यहाँ और इसे लॉ लगाया गया, यूरोपियन यूनियन ने लॉ लगाया, तो बोलेंगे उससे फ़र्क क्या पड़ता है। बात है कि कंपनीज इतना प्रॉफिट नहीं बनाती है कि वो हर अलग कॉन्टिनेंट के लिए अलग अलग हुलाला करे। तो ईयू में जो लॉ लगता है वो हर जगह लग जाता है। जैसे ईयू का एक ठो किसी ने वीड फूक लिया था, लॉ लगा दिया था कि थर्टी मिनट से ज़्यादा का रिकॉर्डिंग हो किसी कैमरा में, उसमें वीडियो कैमरा का टैक्स देना पड़ेगा। इसलिए मेरे कैमरा में थर्टी मिनट का लिमिट है। तो अभी, अब, अभी रिसेंटली वो लॉ हटाया गया, तो अब जाके ये सारे मिररलेस और डीएसएलआर में ये लिमिट हटाया। तो वही समझिए कि लॉ अगर लग जाता है एक जगह पे बड़े कॉन्टिनेंट पे, जैसे ईयू वाले कॉन्टिनेंट पे, वो पूरा प्लेनेट पे लागू हो जाता है। और रहा बात इस पे सब कोई आ गया, एप्पल भी, और एप्पल के बेसिकली घूम फिर के एप्पल के लिए मिसाइल मारा गया। एंड्रॉइड भी थोड़ा तिगड़म कर रहे थे, लेकिन फिफ्टी परसेंट तिगड़म कर रहे थे, तो एप्पल हंड्रेड परसेंट तिगड़म कर रहा था, एंड्रॉइड फिफ्टी कर रहा था, दोनों को जूता चप्पल मार के लाया गया है लाइन पे। और पीसी, लिनक्स, हर चीज़ अब इसको सपोर्ट करेंगे। और ये समझिए इनका एंड गेम क्या है, मतलब कहाँ तक पहुंचना चाहता है। अभी जो USB-C है ये गाड़ी खुला है, ये फाइनल स्टेज नहीं है। इनका एंड गेम है कि एक तार हो जिससे डेटा और पावर दोनों संभाल लिया जाए, लोड नहीं लेना है। यानी ऑब्वियसली आप घर USB-C से नहीं चलाओगे, लेकिन मतलब ऑलमोस्ट हल्के सारे काम को और जितना भी डेटा का काम है सब एक Cable कर सके। तो ये करने के लिए आपको क्या चाहिए होता है, इसके लिए आपको तीन स्टेप्स लगते हैं। पहला स्टेप होता है आपका, मतलब तीन यूनिट में सोर्स, आपका जैसे Computer हो जाए, चार्जर हो जाए, जो भी आपका जहां से निकल रहा है। फिर Cable जो आपका कनेक्ट करेगा, दूसरा सिंक जिसमें आप डाल रहे हो। एनर्जी के लिए जनरली ये कहा जाता है, जैसे आप मोबाइल चार्जर लगाते हो तो चार्जर को सोर्स कहा जाएगा, Cable होगा, सिंक होगा, सिंक समझ में आ ही जा रहा है। अब रहा बात कि ये समझना बेहद ज़रूरी है कि ये पूरा जो चेन है जिसमें तीन यूनिट है, इसमें आपका स्पीड कैसा होगा वो डिपेंड करता है सबसे वीकेस्ट लिंक कौन सा है। आराम से हो सकता है आपका सोर्स बम बम है, Cable बम बम है, सिंक गया गुजरा है, नहीं काम होगा। उल्टा भी हो सकता है कि सिंक बम बम है, Cable बम बम है, चार्जर गया गुजरा है, यानी सोर्स गया गुजरा है, काम नहीं होगा। ये समझना बेहद ज़रूरी है। जो सबसे कमज़ोर लिंक है वही लिमिट करता है सबको। तो मान लीजिए यहाँ टू फिफ्टी वाट का कैपेसिटी है, टू फिफ्टी वाट का कैपेसिटी सिंक में है, यहाँ सिर्फ हंड्रेड ट्वेंटी वाट का है, तो हंड्रेड ट्वेंटी वाट हो जाएगा सब चीज़। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं डेटा के बारे में। तो डेटा में समझिए कि USB स्टैंडर्ड जो है बहुत उसका टाइम चेंज हुआ है, और मुझे समझ में नहीं आता कि USB एसोसिएशन कौन सा फूक रहा है जो नाम बार बार ऊट पटांग करते हैं। सीधा नाम रखो यार, five G B P S, ten G B P S, twenty G B P S, forty G B P S, खत्म, टेंशन ही नहीं लेना है। लेकिन हुलुलुलु बहुत करते हैं। तो स्टार्ट समझिए हम लोग बहुत पहले से कर रहे हैं, USB बहुत पुराना हो गया है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी ईयर्स से ज़्यादा हो गया है। ट्वेल्व एम बी पी एस पे USB वन लॉन्च हुआ था, फिर USB टू आया फोर्टी एम बी पी एस सबसे ज़्यादा चला, फिर five hundred USB three point O, फिर ये वन जी बी पी एस हो गया, फिर टू जी बी पी एस हो गया, मतलब टू थाउजेंड एम बी पी एस हो गया, फिर फोर जी बी पी एस हो गया, फोर्टी जो अभी का मैक्सिमम चल रहा है।
<clears throat> और वो कई बार आपको फोर जी बी पी एस और फोर्टी जी बी पी एस दोनों लिखा हुआ मिलेगा। Four G B P S small B है, फोर्टी जी बी पी एस, ये forty G B P S small B है, बिट और बाइट वाला इशू है। तो USB में कैसे डेटा कैसे भेजते हैं, उसमें डिफरेंशियल सिग्नलिंग होता है, यानी कि एक तार में ही मतलब डेटा जो है उसको एक ऑप एम्प उलट देता है, प्लस माइनस करके भेजा जाता है। एग्जैक्टली जैसे आपका एक्सएलआर माइक्रोफोन चलता है, एग्जैक्टली वही लॉजिक है, डिफरेंशियल सिग्नल रहता है, इससे इंटरफियरेंस का असर नहीं होता। फिर USB 2 में आपका D प्लस और D माइनस यूज होता है, ये आपका डेटा लाइन है, प्लस और माइनस आपका जो ये ग्राउंड और VCC, और उसके बाद हो गया आपका D प्लस और D माइनस, ठीक है। फिर इसके बाद आ गया USB 3। अब रहा बात की D प्लस और D माइनस से ज़्यादा काम नहीं हो रहा था, तो USB 3 में एक्स्ट्रा पेयर डाला गया। ये पेयर में चार डेटा लाइन एक्स्ट्रा ऐड कर दिया गया, और फिर जैसे जैसे बढ़ते चले गए घूम फिर के हम लोग मतलब ऑलमोस्ट 3 से 4 डेटा पेयर्स तक अब आपको पॉसिबली मिल सकता है। तो अब अगर आपको USB-C का ब्रेकआउट बोर्ड खरीदेंगे तो उसमें आपको आराम से लिखा हुआ मिल जाएगा, आ, ये जैसे आप D N D P data negative data positive, फिर आपका आएगा super speed T X positive T X negative है, मतलब डिफरेंशियल चलता है। फिर आपका होगा R X negative R X positive, ये सब आपको USB-C में मतलब उसका जैक में 24 पिन है, वो है क्या, वो यही सारा है। आ, तो ऐसे समझिए डिफरेंशियल पेयर का नंबर बढ़ जाता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा स्पीड आपको कम पेयर में नहीं मिलेगा। तो ये हो गया आपका 20 Gbps तक का स्पीड जो है आपको मिल जाना चाहिए पैसिव Cable पे, यानी कि अगर आपका Cable इस तरह का है, कोई ज़्यादा नौटंकी नहीं है, इसमें 20 Gbps तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखिए Cable लंबा है, जैसे एक मीटर से थोड़ा ज़्यादा लंबा है, वो 20 Gbps शायद ही दे पाए। और हैंडशेक ऐसा बनाया गया है कि अगर 20 Gbps का हैंडशेक फेल होता है वो 10 पे आएगा, ऐसा नहीं होगा 15 पे आएगा या 17 पे आएगा, सीधे 10 पे आ जाएगा। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। तो कई बार आप जब महंगा Cable लेंगे या लंबा Cable, खासतौर पे जैसे आप ट्वेंटी एम बी पी एस ये ट्वेंटी जी बी पी एस पे चल रहे हैं या फोर्टी पे जाना चाह रहे हैं, आपको इस तरह का चिप चाहिए होगा। ये चिप का काम होता है, ये सब मतलब ये तो थोड़ा जब मतलब लॉन्च किया जा रहा था तब ऐसा दिखा रहे थे। ये सब चिप का काम होता है सिग्नल को रीटाइम करना, सिग्नल को साफ करता है, क्लियर करता है, थोड़ा सा बिजली भी खाता है। ये कर के बिना आप हाई स्पीड डेटा नहीं कर सकते, यानी कि आपको फोर्टी जी बी पी एस का जो चाहिए, जो सबसे हाईएस्ट स्पीड है, उसमें ई चिप रहता है, यानी कि जो Cable में, यहाँ पे रिसीवर साइड में नहीं, Cable में खुद में होना चाहिए। अगर वैसा नहीं है तो Cable काम नहीं कर पाएगा, वो हैंडशेक फेल करेगा और ड्रॉप कर देगा ट्वेंटी जी बी पी एस पे। लंबा है तो ट्वेंटी भी नहीं कर पाएगा, टेन पे उतर जाएगा। टेन थोड़ा लंबा चल सकता है, वो भी फेल हो गया तो फाइव पे उतर जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आपको ये सब Cable का दाम बहुत ज़्यादा ऊटपटांग क्यों लगता है, वही है, इसमें सिग्नल कंडीशनिंग आई है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक जैक है और Cable है काम खत्म, वहाँ पे सिग्नल कंडीशनिंग आई है। और इतना हाई फ्रीक्वेंसी है कि यहाँ पे Cable की जगह कोएक्स Cable इस्तेमाल करता है। जैसा कोएक्स Cable आपका रेडियो इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है, उसको इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि सिग्नल बहुत ज़्यादा ये करता है, इमिशंस करता है। आपका Cable जो है बाकी सारी चीज़ पे इंटरफियरेंस करने लगेगा, इसीलिए बहुत महंगा हो जाता है Cable. जैसे आप स्पीड बढ़ाते जाते हैं, फाइव और टेन उतना टेंशन नहीं, ट्वेंटी छोटे में टेंशन नहीं है। जैसे ही आप फोर्टी, फोर्टी तो छोटे में भी टेंशन है, बड़ा में भी बहुत टेंशन है, और ट्वेंटी अगर आप लंबा करना चाह रहे हैं बैंड बच जाएगा, क्योंकि आपको डेटा चिप चाहिए, मतलब उसमें एक लिटरली रीटाइमर है जो सारा सिग्नल ले रहा है, उसे फिल्टर कर रहा है, फिर भेज रहा है, तब जाके आपका अच्छा आउटपुट मिलता है। तो इसीलिए महंगा है और इसीलिए आपको कई जगह ब्रांडेड Cable में लिखा रहेगा इसमें ई चिप है या री टाइमर है। री टाइमर जनरली जो बोलते हैं सिग्नल कंडीशनिंग करने के लिए। ये मतलब इसीलिए आप इसे घर में नहीं बना सकते कि तार छिल छाल के जोड़ दिए या सोल्डर कर लिए, जब तक आप ये आईसी लेवल पे काम नहीं कर सकते नहीं हो पाएगा। तो ये हुआ डेटा का, इसीलिए डेटा वाला Cable भी महंगा है। अब बात करते हैं POWER का। तो POWER पे ये समझिए कि USB-C जब बनाया जाता है काफ़ी तिगड़म वाला चीज़ था, क्योंकि मतलब ये बोलना बहुत आसान लगता है कि अरे ऐसा करते हैं ना कि ऐसे ना ऐसे भी घुसा लेंगे, इसलिए सर उतना आसान चीज़ नहीं है। अब बोलेंगे एप्पल भी तो किया था, बात है एप्पल बहुत बहुत ही गया गुजरा इंप्लीमेंटेशन किया था, और ये USB-C का इम्प्लीमेंटेशन बहुत एडवांस लेवल का है। मतलब समझिए आप ये जो स्टेप वन इम्प्लीमेंटेशन है वो जनरली हवा महल ही होता है, उसमें एक्चुअली सिर्फ कंडक्टर मोबाइल में एक साइड होता है। कभी आप उसका मोबाइल का पोर्ट खोल के देखिए, एक साइड कंडक्टर है। तो USB-C बहुत उससे ऊपर है, लाइटनिंग से USB-C बहुत ऊपर है। तो यहाँ पे इनका डिज़ाइन का लिमिट्स लग गया। अब रहा बात की POWER निकालने के लिए आपको पुल डाउन रजिस्टर चाहिए, यानी कि अगर आप सीधे कनेक्ट है, जैसे मान लीजिए ये ब्रेकआउट बोर्ड है, मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, इससे POWER निकलेगा वी प्लस मतलब फाइव वोल्ट और आपका ग्राउंड मिलेगा नहीं, क्यों? क्योंकि पुल डाउन रजिस्टर नहीं है। आप जब भी अगर इससे कोई डिवाइस को कन्वर्ट करना चाहते हैं USB-C में, पुल डाउन रजिस्टर्स होना चाहिए। इसीलिए अभी भी बहुत सारे सस्ते चीज़ में माइक्रो बी Cable आ रहा है, उसमें वो दो रजिस्टर्स एक्स्ट्रा नहीं डालना पड़ता, तो ये एक एक्स्ट्रा तिगड़म हो जाता है। पुल डाउन रजिस्टर नहीं है, आप नहीं बिजली नहीं, मतलब बेसिक बात कर रहा हूँ बिना हैंडशेक का, और हैंडशेक के लिए तो आपको आईसी चाहिए होता है। तो ये हो गया, पुल डाउन रजिस्टर नहीं है, भूल जाइए, आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। अब फिर बात समझते हैं कि फाइव वोल्ट से ऊपर जाना, जैसे आपका आज के टाइम मोबाइल फ़ोन में सब में बहुत ज़्यादा वोल्टेज चला जाता है, नाइन वोल्ट है, ट्वेल्व वोल्ट है, फिफ्टीन वोल्ट है, ट्वेंटी वोल्ट है, ट्वेंटी फोर वोल्ट तक है, फोर्टी एट वोल्ट तक जा सकते हैं। तो वो सबको हम लोग कहते हैं POWER डिलीवरी। यही ईयू एंड्रॉयड के लिए लगाया था कि एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन सब लोग USB-C सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन सब अपना प्रोप्राइटरी चार्ज स्टैंडर्ड बना दिए हैं, सबका अडाप्टर अपना ई वेस्ट बन जाता है कि जैसे आप ओप्पो से वीवो पे कूदोगे तो आपको फेंकना पड़ जाएगा। तो वो सब ना हो तो सबको एक लॉ हैंडशेक का दिया गया है, जिसे हम लोग PD कहते हैं, POWER डिलीवरी। ये किसी कंपनी का प्रोप्राइटरी नहीं है, किसी को आपको पेटेंट नहीं दिया, बस इसे इंप्लीमेंट करना है। तो PD अब सबको सपोर्ट करता है, चाहे वो लैपटॉप हो, और लैपटॉप के लिए भी लॉ लगाया गया बाय 2026 लैपटॉप सब में मैंडेटरी हो जाएगा। 2024 में मोबाइल में मैंडेटरी हुआ, 2026 में लैपटॉप में होगा। लैपटॉप के लिए थोड़ा ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, जैसे 48 वोल्ट चाहिए उसके लिए, तो उसको थोड़ा टाइम दिया जा रहा है। तो POWER डिलीवरी उसके लिए आपको आईसी चाहिए। जो इस तरह का आप आईसी देखते हैं, आईसी का क्या काम है यहाँ पे, यहाँ डेटा का काम नहीं कर रहा, ये हैंडशेक कर रहा है कि USB से वो कैसे POWER निकाले। POWER डिलीवरी का जो चिप है आपके अडाप्टर में, उससे बात करके कि भैया हमको क्या चाहिए, तो अडाप्टर जो है चिल्लाएगा, बोले देखो भैया मेरे पास पाँच वोल्ट है, मेरे पास नौ वोल्ट है, मेरे पास पंद्रह वोल्ट है, मेरे पास बीस वोल्ट है, तुमको क्या चाहिए? वो बोले भैया हमको नौ वोल्ट दे दो। वो बोलेगा भैया ठीक है नौ वोल्ट ले लो, इसमें इतना एम्प खाओ। तो ये डिस्कशन होता है, दो आईसीज के बीच में टॉकिंग होती है। तो इसीलिए आपको फाइव वोल्ट से ऊपर जाना है तो PD का तिगड़म करना पड़ेगा। अब रहा बात, अगर आप PD का चिप डालते हैं और उससे क्या सारा काम हो जाएगा? हाँ भी और नहीं भी, क्योंकि आप समझिए वो जो चिप बता रहा हूँ वो तार पे नहीं लगता है, वो आपके डिवाइस में है। आपका मोबाइल फ़ोन बात कर रहा है अडाप्टर से, आपका एडाप्टर और मोबाइल फ़ोन बात हो रहा है, तार सिर्फ एक कंडक्टर है, कोई टेंशन नहीं, उसमें कोई सर्किट नहीं है सिवाय वो रजिस्टर के। रजिस्टर बहुत सिंपल चीज़ है और वो भी वो आपके मोबाइल फ़ोन में रहता है, तार में कुछ नहीं रहता है। लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो सिर्फ थ्री एम्प का लिमिट आ जाता है। USB-C Cable यानी कोई भी Cable USB थ्री का ढंग से बनाता है, जैसे ये मान लीजिए USB-C का डेटा Cable है, तो इसमें कितना एम्प सपोर्ट होना चाहिए, अगर ये स्पेसिफिकेशन फॉलो करता है तो ये थ्री एम्प्स को कंटिन्यूसली संभाल सके, ये इसका रिक्वायरमेंट है, तभी USB-C का स्टैंप आप लगा सकते हैं। तो थ्री एम्प्स का मैं करंट भेजूँ कितने भी वोल्टेज पे, इसको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। वोल्टेज का ऑब्वियसली लिमिट है ये ट्वेंटी वोल्ट पे। अब रहा बात कि आपका फ़ोन ज़्यादा मांग रहा है बिजली या लैपटॉप ज़्यादा मांग रहा है तो क्या करेंगे, वहीं पे ये थ्री एम्प का लिमिट बन जाता है कि भैया आपको फाइव एम्प्स चाहिए। जैसे ही आपको फाइव एम्प चाहिए तब आपको मस्ट आईसी लगाना पड़ेगा और ये तार पे लगेगा, ये आपका सोर्स या सिंक में नहीं जा रहा, ये Cable में जा रहा है। Cable खोलिए, Cable में एक चिप लग जाएगा जिसे हम लोग ई मार्कर चिप कहते हैं। ई मार्कर चिप का काम होता है कि वो बात करता है और उसके अंदर आप डेटा भी रखते हैं, आप मतलब अगर आपका पास ढंग का Computer है उसे खोल खाल के निकाल सकते हैं ई मार्कर चिप क्या कह रहा है, क्योंकि वो बता देगा कौन सा वेंडर है, उसका सीरियल नंबर क्या है। मतलब एप्पल वाले में तो पूरा बता देगा एप्पल का ये, और कोई भी एंकर का भी लेते हैं उसमें बता देगा सर एंकर का है, ये सीरियल नंबर है, ये उसका है। और ये बताता है, ये एक हैंडशेक देता है कि ठीक है हम कमजोर कड़ी नहीं, आपका मान लीजिए क्योंकि आपका अगर ऐसा नहीं करते तो क्या दिक्कत है, दिक्कत यह है कि आपका अडाप्टर बम बम है, ठीक है, आपका अडाप्टर मान लीजिए फाइव एम्प्स दे सकता है, आपका मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप फाइव एम्प खा सकता है बल्ले बल्ले, आपका Cable तीन एम्प में पिघल जाएगा, तब आपने चेक कैसे करोगे, क्योंकि डेटा सिग्नल तो आराम से आ जा रहा है, उससे कोई लिमिट नहीं हो रहा है, तो वो ओवर ये रिस्क बना देता है। इसीलिए थ्री का लिमिट दिया गया है कि अगर थ्री से पहले आपका Cable खराब हो रहा है तो Cable गड़बड़ था, आपके यूजर को गलती नहीं माना जाएगा। और आपके यूजर को चाहिए सर मेरे को ज़्यादा स्पीड चाहिए, ठीक है आप ई मार्कर चिप वाला खरीद लीजिए। तो इस चिप का काम होता है वो हैंडशेक करके बोलता है भैया तुम फाइव एम्प्स तक ड्रॉ कर सकते हो। और रहा बात कि उसमें कितना सारा वोल्टेज खुल जाता है, नहीं, अगर आप अभी मार्केट में खरीदते हैं, ये जितना भी ई चिप वाला अभी मार्केट में अवेलेबल है सब और सस्ते वाले, वो सिर्फ 20 वोल्ट या 24 वोल्ट तक जाने देंगे। अब रहा बात उससे ऊपर का वोल्ट 36 वोल्ट या 48 वोल्ट क्यों नहीं जा सकते, वो आ जाता है EPR में, एक्सटेंडेड पावर रेंज, जो EU लागू किया है और 2026 तक में मैंडेटरी हो जाएगा। उसके लिए आपको चिप चाहिए, वो एकदम क्लियर है। बोलेंगे ऐसा क्यों, एम्प्स तो वो भी आप आराम से ऐसा कर सकते हो ना कि 48 वोल्ट 3 एम्प्स पे भी तो काफ़ी पावरफुल हो जाता है। तो दिक्कत यह है कि वोल्टेज उतना बढ़ा देने पे डाइलेक्ट्रिक जो है उस पर लोड पड़ने लगता है, यानी जो इंसुलेशन है वो थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता है। और यहाँ डीसी की बात हो रही है तो उसके हिसाब से बनाना पड़ता है। प्लस प्लग जो है, प्लग ऐसा बनाना होता है कि वो जो आर्किंग होगी जब आप उसे डिस्कनेक्ट करोगे उसे बर्दाश्त कर सके, इसीलिए थोड़ा सा उस पर लिमिट लगाया गया कि अगर अभी आप एक सिंपल USB-C Cable खरीदते हैं पावर का, जिसमें कोई चिप उप नहीं है, वो 60 वाट तक चलेगा बिना कोई टेंशन के। आपको उससे ऊपर जाना है, आपको ई चिप लेना पड़ेगा, तो वो 5 एम्प का ढक्कन खोल देगा, फिर 5 एम्प्स इंटू ट्वेंटी हो सकता है आपका।
उससे भी ऊपर चलना चाहते हैं, लैपटॉप तक जाना चाहते हैं, तब आपको 48 वोल्ट का ई चिप लगाना पड़ेगा। ऑब्वियसली 48 वोल्ट का ये मतलब नहीं है कि 48 वोल्ट ही देगा, बस 48 वोल्ट का मतलब है कि वहाँ तक का क्लियरेंस दे देता है। तो पावर में भी तिगड़ में डेटा में जैसे मैंने बताया कि सिग्नल को रीटाइम करना पड़ता है, आपको 20 जीबीपीएस लंबा में करना है या 40 जीबीपीएस छूना है, आपको रीटाइम करना पड़ेगा। यहाँ पे भी वही है कि 3 एम्प से ऊपर भागना है लो वोल्टेज में, आपको इसमें ई चिप ई मार्कर लाना होगा। 48 वोल्ट वाला खोलना चाहते हैं तो आपको पूरा नया Cable लेना पड़ेगा। तो ये हुआ पावर वाले साइड में, इसीलिए सबका तार का दाम इतना ज़्यादा है, सिंपल तार नहीं है। तो अब बात करते हैं Cables के बारे में। तो यही मैं क्लियर कर देना चाह रहा था कि कहने को आपका मटेरियल, आप लोग देखो चार्जर का रिव्यू देख लोगे, आप देख लोगे मोबाइल फ़ोन का रिव्यू, लेकिन जाके आजकल तार उर भी बहुत हल्का ही सा आता है। आप सोचोगे यार ना मैं खरीद लेता हूँ बाहर से चार्जर, और एडवर्टीजमेंट वाले तो हर कोई हर चीज़ कर देते हैं, वो लगाओगे भाई ये तो कुछ नहीं कर रहा है। तो वही समझिए कि जनरली सबसे कमज़ोर कड़ी Cable होता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप फ़ोन जो खरीद रहे हो, फ़ोन कोई सस्ता मैन्युफैक्चर नहीं बना सकता, वो जनरली ढंग का ही बनता है। इंटेल, एएमडी ये सब घटिया प्रोडक्ट नहीं बनाई। तार में वैसा नहीं है। तार में आपको एप्पल का तार मिल सकता है, अमेजॉन बेसिक का मिल सकता है, भगवान भरोसे मिल सकता है, हुलू लुलू मिल सकता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। तार के केस में आपके पास कोई क्वालिटी कंट्रोल नहीं है। आपका डिवाइस अच्छा हो सकता है, मतलब सोर्स और सिंक बम बम है, Cable भगवान भरोसे। और खासतौर पे आप मान लीजिए कहीं ट्रैवल कर रहे थे, किसी दूसरे का Cable लगाए, भगवान भरोसे। Cable सबसे कमज़ोर कड़ी होता है। और वही समझिए Cable में क्योंकि दाम काटना बहुत आसान है, तो ढंग का Cable नहीं दिया जाता है। और आजकल स्मार्टफोन वाले ये करते हैं ना कि हम आपको सिक्योरिटी Cable दे रहे हैं, वो सिर्फ बैटरी चार्ज कर सकता है। हाँ, उसका एक फ़ायदा कि आप पब्लिक स्पेस में उसको अगर लगाते हैं और मान लीजिए कोई उसमें हैकिंग करने की कोशिश करेगा, होगा ही नहीं, क्योंकि सिर्फ अगर वोल्टेज पिन है आप हैक नहीं कर सकते, डेटा पिन है ही नहीं, आप हैक करोगे क्या? तो वो वो भी मिल सकता है और उल्टा भी हो सकता है, आप चाहते हो वैसा तो। तो इसीलिए ये समझना बहुत ज़रूरी है, Cable बहुत तिगड़म वाला चीज़ है। फिर हो गया आपका कि इसका मतलब क्या है? इसका सीधा मतलब है कि अगर आपके पास कोई आइडिया नहीं है कि Cable कैसा है, ढंग का है, कुछ है, आपका नॉर्मल अगर सब चीज़ है तो 60 वाट आपको मिल जाना चाहिए पावर डिलीवरी से, और USB 2.0 एटलीस्ट मिलना चाहिए। अगर इससे नीचे जा रहा है तो अताई अताई चीप Cable आपको मिला है, मतलब अथा चीप Cable मिल गया है, नॉर्मल चीप Cable नहीं, अथा चीप Cable मिल गया है। अब रहा बात की USB 3 10 Gbps तक को आराम से आप पहुंच जाना चाहिए। लेकिन आप बोलेगा ना मैं 20 Gbps का, जैसे मान लीजिए आजकल SSD आते हैं जो उतना स्पीड देते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए उसका कि इतना सा ही Cable देते हैं। कारण वही है कि लंबा Cable देंगे उसको रीटाइमर लगाना पड़ जाएगा, तो Cable का ही दाम बहुत हो जाएगा। वहाँ तक पे आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। लेकिन आपको है कि हमको ऐसा Cable लेना है ना कि दिक्कत ही ना हो, तो अगर आपका पॉकेट भारी है तो ही ऐसा सपना देखिए, और अगर आपका पॉकेट भारी है तो आप थंडरबोल्ट 4 Cable का लीजिए, जिसको 240 वाट के लिए रेटेड किया गया है। ये अभी का गोल्ड स्टैंडर्ड है, यानी कि अगर आपका पॉकेट भारी है इस तरह के Cables खरीदिए। एप्पल के सिवा भी आते हैं, बहुत महंगा होता है, लेकिन वो लेने के बाद आपको टेंशन नहीं लेना है। 40 Gbps टेंशन नहीं लेना है, 240 वाट चार्जिंग टेंशन नहीं लेना है, लोड नहीं लेना, मतलब Cable आपका कमज़ोर कड़ी नहीं बनेगा थंडरबोल्ट 4 लेने पर, लेकिन दाम दर्दनाक होगा।
तो यही Cable समझना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए ये सब Cable में देख रहे हैं इतना आईसी क्या है, इंडक्टर क्या है, पूरा एक माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ है, वो टाइप सिग्नल को फिल्टर करता है। और प्लस ये जो Cables है ये सारे कोएक्सियल है, सस्ता Cable नहीं है, तो बहुत महंगा होता है। वो फोर्टी जी बी पी एस छूने के लिए चाहिए। और मैं तो जानना भी नहीं चाहता USB 5 का क्या दाम होगा, उसमें एट्टी जी बी पी एस या one eighty G B P S तक का बात हो रहा है, पागल जैसा उसका दाम होगा। क्योंकि बोल रहे हैं ये, ये पूरा अब एक सर्किट हो गया है, ये एक प्रॉपर सर्किट बन गया है। तो ये हो गया Cables के बारे में। तो अब रहा बात, सबसे कड़वा बात करना पड़ेगा कि आप लोग को थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा, Vigilance रहना पड़ेगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये बहुत हार्ड है टेस्ट करना, क्योंकि आप टेस्ट कैसे करोगे? जैसे मेरे केस में मैं लिटरली बनाने का कोशिश कर रहा हूँ टेस्टर, इसीलिए एक्चुअली मैंने ये लिया बोर्ड लेके। अभी भी मैं टेस्ट कर सकता हूँ, ये क्या बोलते हैं आपका मल्टीमीटर लेके <laughs> कंटिन्यूटी पे टी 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 करके टेस्ट कर सकते हैं। कोशिश करूँगा एलईडी लगा के एक सेटअप बनाने का, क्योंकि ये आप खरीद सकते हैं। इंडिया में इस तरह का चीज़ का दाम बहुत ज़्यादा होता है, ये मतलब चार सौ पाँच सौ रुपये का होना चाहिए था, इंडिया में इसका दाम बहुत ज़्यादा दिखा रहा है। ये अमेजोन पे अवेलेबल है तो चार हज़ार है। लेकिन हाँ, अगर मान लीजिए आप यही काम करते हैं, इससे आपका मतलब रोजी रोटी है या Cables का जानना आपके लिए ज़रूरी है, तो इस पर खर्च करना सेंस बनता है, क्योंकि ये सारा एटलीस्ट बता देगा कंडक्टर पेयर्स हैं कि नहीं। तो अगर सस्ता आप कोई टेस्टर लेते हैं, जैसे ये सस्ता हो गया, ये सस्ता हो गया, ये आपको बता देगा कंडक्टर पेयर्स हैं कि नहीं, क्योंकि बोल रहा हूँ ना आपका टी, ये डी प्लस और डी माइनस वो USB 2 देगा, टी एक्स और टी, मतलब आर एक्स और टी एक्स आपको उसका एक पेयर है तो आपको USB मतलब टेन जी बी पी एस मिलेगा, दूसरा पेयर भी है तो ही आपको हाई स्पीड मिलेगा। और ये सब में जनरली जो एलईडी रहता है, अगर एलईडी बहुत कम डिम जल रहा है तो उसका मतलब है कि उसमें ई चिप लगा हुआ है, तो उससे आपको वो भी थोड़ी शांति मिल जाती है कि ये फाइव एम्प्स यूज़ कर पाएगा। सस्ता टेस्टिंग ऐसे होता है। अब रहा बात की फुल स्पीड अगर आप टेस्टिंग करना नहीं, क्या ये ट्वेंटी, जैसे मान लीजिए आप कल को एस एस डी खरीदते हो और आपको लंबा तार चाहिए, क्या ये है, क्या ये चलेगा भरोसेमंद तरीके से, उसके लिए आपको Computer पे टेस्टिंग करना पड़ेगा। अब ऑफिशियली कैसे करते हैं, उसके लिए एक अलग इक्विपमेंट आता है, Cable टेस्टर इक्विपमेंट, वो बहुत महंगा होता है, ऑसिलोस्कोप का छोटा भाई होता है तो अलग दाम हो जाता है उसका। तो वही समझिए फुल, ये फुल स्पीड टेस्टिंग है वो Computer लेना पड़ेगा। और रहा बात की तार पे पैसा मत बचाइए, अगर मैं क्लियर कर, अगर आपको ज़रूरत है स्पीड का और ज़रूरत है पावर का, तो जैसे मान लीजिए आपका कोई, हाँ, मतलब आप वीडियो शूटिंग करते हैं, आपका खूब फाइल इधर से उधर जा रहा है Cable में, क्योंकि Cable आपको हल्ला नहीं करेगा। मान लीजिए आप, आपने खरीद लिया एस एस डी जो टेन जी बी पी एस पे चलता है या ट्वेंटी पे, लैपटॉप ले लिया ट्वेंटी जी बी पी एस का, आजकल सब में पोर्ट आता है, मेरे Computer में भी है, आपने ले लिया, आप Cable पे आपने कटौती कर दिया, ठीक है, <laughs> Cable नहीं चल रहा है फुल स्पीड पे, आपको पता नहीं चलेगा। वो आप डालोगे क्या, आप बार बार स्पीड टेस्ट करोगे जो आपको पता चलेगा कि अरे हैंडशेक ये स्टेबल रख नहीं पा रहा है टेन पे, थोड़ा देर चलता है उसके बाद फिर ड्रॉप कर जाता है ट्वेंटी ये फाइव पे। और क्या बोल रहे हैं, हैंडशेक आधा आधा नहीं होता है कि मतलब अच्छा टेन है ना, अच्छा टेन नहीं रह रहा है ना, एक काम करो सेवन करो एट करो, ऐसा नहीं, टेन नहीं है फाइव, ट्वेंटी नहीं है टेन, सीधे ऐसे ही होता है।
तो अगर आपको ज़रूरत है कि मतलब सर मेरा इससे फ़ायदा होगा, जैसे मैं कटौती नहीं करता अपना कार्ड रीडर में, मेरा कैमरा यू एच एस वन है, कार्ड रीडर U H S two है, कार्ड मेरा यू एच एस टू है। क्यों? क्योंकि कैमरा भले यूज़ नहीं करता, लेकिन मैं निकाल के कैमरा को हार्ड ड्राइव में डंप बहुत स्पीड से कर पाता हूँ ना। ऐसे सिर्फ एटी एम बी पी एस पर डंप कर पा रहे थे, अब 220 पे डंप कर पा रहे हैं, मेरा टाइम बच रहा है। तो वही समझना बहुत ज़रूरी है। कुछ कुछ जगह पे जहाँ पे आपको ज़रूरत है कि सर ये मेरा काम है, वहाँ पे कटौती मत कीजिए तार पे। अब पावर, अब रहा बात, काफ़ी लोग एक्चुअली जानबूझ के क्या गुजरात तार खरीदते हैं ताकि उनको है कि यार बैटरी में फास्ट चार्जिंग नहीं करना चाहता हूँ, नहीं चाहता कोई बैटरी ओवर हीट हो, उसका लाइफ छोटा हो। ठीक है, वो आपकी चॉइस है, आपको पता होना चाहिए तो अच्छी बात है। आपको पता है कि आप क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, बल्ले बल्ले, उससे बढ़िया बात ही नहीं है। आ, तो वो आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा बेसिकली। तो 60 वाट टेन जी पी एस वाला Cable थोड़ा सा भी अच्छा ब्रांड का है, थोड़ा सा भी उसका नाम है, रेटिंग है, कुछ भी है तो आपको मिल जाएगा। लेकिन उससे ऊपर अगर आप जाना चाहते हैं कि भैया मेरे को 60 वाट से ज़्यादा चाहिए, ई मार्कर चिप चाहिए, आपको टेन जी पी एस से ज़्यादा भरोसेमंद तरीके से चाहिए, तो वो ई ये चाहिए, रीटाइमर चिप चाहिए होगा, वो महंगा हो जाएगा। तो थोड़ा सा अपना एक्सपेक्टेशन थोड़ा दाम है। मैं भी खुजला रहा था कि मैं खरीद लेता हूँ, मेरे पास एक N V M E S S D है, मैं खरीद लेता हूँ ट्वेंटी जी पी एस वाला, बाद में सर ले तो लूँगा, फिर सर Cable कहाँ से लाऊंगा उसके लिए। तो Vigilance रखना। और इस तरह के डिवाइस खरीद सकते हैं आप जो एक्चुअली PD का लेवल टेस्टिंग कर सकता है। 3.1 का मतलब हो गया वो 48 वोल्ट वाला एक्सटेंडेड पावर रेंज, ये सब आता है आपका करीब चार पाँच हज़ार तक में मार्केट में मिल जाता है। आ, लेकिन उससे आपको पूरा आ, पावर में, डेटा में नहीं, ये पावर बता देगा कि आपका ई मार्कर चिप है, वो बात कर रहा है कि नहीं, वो कितना एम्प सेटिंग दे रहा है, वो सब पता चल जाएगा। डेटा नहीं चेक कर सकता ये। इसीलिए बोल रहा है जो ढंग से सारा चीज़ टेस्ट करे उसका दाम लाखों में आता है वो सब। बट वो फैक्ट्री के लिए मशीन है कि फैक्ट्री में लोग चेक करते हैं कि क्वालिटी कंट्रोल हो रहा है कि नहीं, पास हो रहा है कि नहीं, फेल हो रहा है कि नहीं, वो सब के लिए होता है। या एप्पल का खरीद लिया, आपका पॉकेट बहुत भारी है, एप्पल एक खरीद लीजिए, खत्म है, बात ही खताई है एकदम। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन USB-C Cables के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, तो सर शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चला कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।